इस जीत के अंदर देखिए, केंद्रीय मंत्री होने के बावजूद गांव-गांव जाना, छोटी सभाओं को करना, योगी आदित्यनाथ ने 50-50 लोगों के कार्यकर्ताओं को एड्रेस किया है वहां पर।
बिल्कुल बिल्कुल।
प्रधानमंत्री, गृह मंत्री अमित शाह, जेपी नड्डा, इन सबकी बहुत बड़ी मेहनत है और आरएसएस की मेहनत को आप दरकिनार नहीं कर सकते इस चुनाव के अंदर।
मनोज यादव, मोहन यादव
आरएसएस ने बताया है कि संगठन क्या होता है। दुष्यंत नागर, मैं मैं आ, समझ सकता हूं कि आपके आपकी भावना जी
मैं कुछ बोलना चाहता हूँ कृष्णपाल जी के, नहीं नहीं, मैं कृष्णपाल जी के जो आपने कहा उस पर बोलना ये चाहता हूँ। बहुत लंबे समय से कृष्णपाल जी भारतीय जनता पार्टी की सेवा कर रहे हैं, प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं। अगर ये कहा जाए हरियाणा में भाजपा को खड़े करने वाले कृष्णपाल है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। इस चुनाव में भी जैसा आपने कहा कि उन्होंने जिताने में बड़ा भूमिका निभाई है, तो क्या भारतीय जनता पार्टी इनको मुख्यमंत्री बनाएगी?
नहीं, nayab singh saini है वो, मतलब उसमें कोई डाउट
नहीं, क्या बात कर
डिक्लेयर्ड है,
नहीं है।
रहे हो आप?
वो डिक्लेयर्ड है वो,
अभी अब बदल गए आप, अभी कह रहे थे कृष्णपाल जी ने जितवाया।
आप जी जी मैं क्या नहीं नहीं पर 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 एक एक नहीं, पर वो वहां पर nayab singh saini है और I think BJP ने उनके चेहरे पे ये चुनाव लड़ा।
नहीं तो कृष्णपाल जी क्यों नहीं हो सकते चीफ मिनिस्टर?
ए, एक एक सेकंड, अच्छा ये बताइए कि ये कांग्रेस के साथ क्या हुआ है, ये क्या ये
बिल्कुल हो सकते हैं।
कांग्रेस के साथ क्या हुआ भाई?
क्या हुआ है? ये,
भारतीय जनता पार्टी के हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी कह रहे थे, आपने सुना, बटोगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे, राह।
वो तो महाराष्ट्र में बोले
अरे तो सुन तो लो, आपको यही तो मैं इनकी बता रहा हूं, दोगली राजनीति किसको कहते हैं। एक तरफ आप विरोध करोगे कि एक हिंदू हैं, जातियों में मत बटो, वर्ग में मत बटो, दूसरी तरफ आपने क्या किया, एक ओबीसी के लीडर को आपने चीफ मिनिस्टर बना दिया। आप खुद ओबीसी को कंसोलिडेट करके एक वोट बैंक बनाना चाहते हो। अगर कोई और लीडर बात करता है तो आप उसकी आलोचना करते हो। फॉर्मूला था E equal to M C square, Rahul Gandhi का बनाया हुआ, कॉपी करके आपने उसे चला दिया, उसके आधार पे आइए आपने मैंडेट ले लिया।
नहीं, ये तो बड़ा मतलब ये विश्लेषण आपका जो है।
तो ये क्या है? अरे ये विश्लेषण कौन सा गलत है भाई?
अच्छा, और फिर जीत जीत बीजेपी की जीत भी नहीं स्वीकार कर रहे बीजेपी।
आप, मैं ये आपको कह रहा हूं और मैं भारतीय जनता पार्टी के माननीय प्रवक्ता जी को कह रहा हूं, और जैसा आपने कार्यक्रम के शुरू में बताया ना,
ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, गृह मंत्री Amit Shah, BJP media chief Anil Baluni, इसके अलावा बीजेपी के तमाम प्रवक्ता आपको दिख सकते हैं स्क्रीन पर। गृह मंत्री अमित शाह बीजेपी कार्यालय में आते हुए आपको दिख सकते हैं, संजय मयूख है साथ में, ये आपको तस्वीरें दिख रही हैं। बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी भी साथ में मौजूद हैं, अरुण सिंह बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी है, वीरेंद्र सचदेवा बीजेपी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष आपको स्क्रीन पर इस समय दिखाई दे रहे हैं। और बीजेपी की बड़ी जीत के बाद एक बड़ा कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में हो रहा है। शाहनवाज हुसैन जी, बात हमारी बीच में रह गई, जलेबी कांग्रेस साढ़े आठ बजे सुबह खा रही थी, लेकिन आप लोगों ने गेम ऐसी बदली कि साढ़े बारह बजे तक कांग्रेस ईवीएम पे सवाल खड़ा कर रही थी और अब तो जीत को ही अस्वीकार कर रही है बीजेपी की।
देखिए पवन,
कांग्रेस कार्यालय में जलेबी बट रही थी, हम लोग टीवी पे देख रहे थे, बड़ी मीठी जलेबी थी। और फिर पवन खेरा जी से पूछा गया ये जलेबी, तो उन्होंने कहा ये मोदी जी को समर्पित है। तो जब खुद ही उन्होंने मोदी जी को दे दी जलेबी तो मिठास इधर आ गई। आप उनका स्टेटमेंट आपको याद होगा, सुबह आप भी थे, उन्होंने कहा कि ये जलेबी मोदी जी के लिए है, तो मोदी जी को ऊपर वाले ने जलेबी भिजवा दी, खुद उन्होंने भेजी है।
जी जी।
तो कांग्रेस पार्टी सुबह तो कई चैनल पर जब थोड़ी बढ़त दिख रही थी, जब पोस्टल बैलेट खुल रहे थे, तो कांग्रेस पार्टी ने पूरा जश्न ही मना लिया। और कांग्रेस पार्टी का जश्न और उनके बयान में अहंकार से ओत प्रोत बयान था, लेकिन अहंकार तो किसी का रहा नहीं है।
लेकिन लेकिन मैं आपका मैं आप मैं आपको मैं आपको शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूं।
अभी नागर साहब कह रहे हैं कि इनको
आज इतने इंपॉर्टेंट दिन पे आप हमारे साथ हैं, क्योंकि आपको भी bjp कार्यालय जाना होगा।
अरे सर हमें भी तो बोलने दीजिए।
हम देख रहे हैं कि काफी सारे सभी नेता, सीनियर नेता इस समय bjp ऑफिस में हैं, bjp के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हमें देखने को मिल रहे हैं, बांसुरी
नहीं, हमें कहा हमें कहा गया, मुझे मेरी ड्यूटी लगाई गई, नहीं
अमीश जी,
स्वराज दिख रही है,
नहीं
अमीश जी भाजपा
मनोज तिवारी दिख रहे हैं।
मुझे मेरे
ए, जी
उत्सव मना रही है, लेकिन मैच तो एक एक से ड्रॉ है।
कैसे
एक इंडिया अलायंस जीती है, एक राज्य, एक ये जीते हैं, तो बताइए नहीं ये ये जश्न मनाएं क्यों?
अब आपको लगता है कांग्रेस जीती है जम्मू कश्मीर में?
इंडिया अलायंस जीता है जम्मू कश्मीर में, और अगर कांग्रेस के लोग जश्न मना रहे हैं तो इनको दिक्कत है भाई साहब।
छह सीटें जीती है कांग्रेस ने। शाहनवाज हुसैन तो शाहनवाज हुसैन
भाई कौन सा आपका, कहां से लाते हैं ऐसे ऐसे तर्क, बड़ी गजब है भाई।
कौन कहता है, कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं होता, हवा में एक पत्थर तो उछालो यारो। आपने कश्मीर में इतना प्रचार किया और वोट शेयर बड़ा भारतीय जनता पार्टी का कश्मीर के अंदर
तबीयत से एक पत्थर तो उछालो यारो।
वोट शेयर और उसका गठबंधन का जोड़िए आप,
बड़ा,
देखिए वोट शेयर
गठबंधन का अधिक है।
तब भी bjp का ज्यादा है।
बढ़ा, सीट बढ़ी, पहली बार देखिए पहली बार हैट्रिक लगी है हरियाणा में, लगातार तीन बार सरकार आई है, पूरे देश में संदेश गया है, एक आई है दो आने वाली है।
तो सर अब कास्ट सेंसस कराओ, पिछड़े मुख्यमंत्री पे अगर लोगों ने भरोसा
हरियाणा के रिजल्ट ने बता दिया है कि झारखंड और महाराष्ट्र में भी
एक
किया है।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी।
ना, ना, नागर साहब एक एक कर जी। लेकिन अब देखिए विश्लेषण करना जरूरी है।
अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार,
विवेक श्रीवास्तव और अनुराग भदौरिया से मैं एक एक कमेंट ले लेता हूं। विवेक श्रीवास्तव, सुबह का केक तो अब तक खराब हो गया होगा, क्या आपको लगता है कि ये जो हार हुई है कांग्रेस की, it is a poll debacle, ये बहुत बुरी हार है, चाहे वो जम्मू में हो चाहे वो हरियाणा में हो, बहुत बुरी हार है कांग्रेस की।
जी जी जी
कांग्रेस को छह सीटें मिली जम्मू कश्मीर में, हरियाणा में क्या हालात हुए हमें पता है।
जी। नहीं देखिए इसको कांग्रेस नहीं नहीं अब देखिए ये आ, कश्मीर के एनालिसिस में मैं एग्री नहीं कर रहा हूं इस बात से। मेरे हिसाब से इंडिया अलायंस एक तरीके से गठबंधन बना के घटक दल लड़े थे, लेफ्ट की भी एक सीट आई है उसमें, और वो ए, आप ये देखिए 47 सीट्स थी घाटी के अंदर कश्मीर की, उसमें से bjp को एक भी नहीं मिली है। क्या इसको 370 का एंडोर्समेंट माना जाएगा कि वो हटाना सही था या गलत? इस पर एक डिबेट चर्चा जरूर होनी चाहिए कि क्या स्टैंड लिया है वहां के लोगों ने। जम्मू से जरूर इनको अबाउट 60% सीटें मिली हैं bjp को।
आपको क्या लगता है?
वोट शेयर की आप बात कर रहे हैं तो हरियाणा के अंदर कांग्रेस का वोट शेयर और bjp का वोट शेयर लगभग टक्कर का है।
तो ये कहना कि वहां पे कांग्रेस बिल्कुल ही समाप्त हो गई, तो ये नैरेटिव भी टोटली गलत है। ऑफिशियली कांग्रेस का ये स्टैंड है कि ईवीएम में बहुत जगहों पर जब उसको उसको खोला गया तो उसकी बैटरी 99 परसेंट थी, इसलिए इसके ऊपर एक चेकिंग होनी चाहिए।
नहीं, समाप्त नहीं हुई है। कल तक आप जीत की बात कर रहे थे, आज समाप्ति की बात कर रहे हैं, यही अपने आप में हार है। नहीं नहीं, कल तक आप जीत की बात कर रहे थे, आज समाप्ति की बात करें तो वही अपने आप में हार है।
लेकिन मैं दूसरी बात जरूर कहूंगा, जातीय समीकरण के हिसाब से अगर हम इंटेलेक्चुअली एनालाइज करें तो ये जाट वर्सेस नॉन जाट का एक इशू बन गया था।
सतीश के सिंह और शांतनु गुप्ता, देखिए विश्लेषण करना जरूरी है, लेकिन अनुराग भदौरिया आपका कमेंट मैं लेना चाहता हूं। अनुराग भदौरिया, कांग्रेस ऐसा मान रही थी, कांग्रेस ऐसा मान रही थी कि हरियाणा में अगर उसका प्रदर्शन अच्छा होगा तो उत्तर प्रदेश के अंदर भी कांग्रेस अपनी जो उनकी हैसियत है उससे ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेगी।
बहुत ज्यादा जो एक उग्र रूप में आए थे, उसमें लोकल फैक्टर्स की वजह से, लोकल लीडरशिप क्लैशेस की वजह से कहीं ना।
लेकिन अब आज की स्थिति क्या है? क्या यह बड़ा झटका है? अहीर बेल्ट, यादव बेल्ट में bjp को बहुत बंपर सीटें मिली हैं, बंपर सीटें अहीर बेल्ट के अंदर 27 सीटें उस बेल्ट में, 21 bjp के खाते में गई है। यह भी ऐतिहासिक है अपने आप में।
देखिए, एक बात तो आपको मान के चलना पड़ेगा। देखिए, चुनाव है, हार जीत लगी रहती है, इसमें बहुत bjp को बहुत अति उत्साह होने की ज़रूरत नहीं है। वोट परसेंट करीब करीब बराबर ही है, कोई बहुत ज़्यादा कम नहीं है। दो स्टेट में चुनाव हुए, एक में bjp जीती, एक में इंडिया अलायंस जीता। लेकिन ये ये साफ है कि जिस तरह से उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने लोकसभा में जीत प्राप्त की थी, तो समाजवादी का जो चेहरा है <clears throat> माननीय अखिलेश यादव जी एकमात्र ऐसे चेहरे हैं जिससे bjp घबराती है, वही हैं जो bjp को हरा सकते हैं। आज भी उन्हें में उन्हीं के चेहरे में वो ताकत है, उनकी जो पॉलिसी है, उनका जो जो उनकी राजनीति है, उसी से bjp घबराती है।
तो राहुल गांधी जी के वो चेहरे में ताकत नहीं है। अगर राहुल गांधी जी के चेहरे में वो ताकत नहीं है,
देखिए, अखिलेश यादव जी, देखिए उत्तर प्रदेश के अंदर में कुछ लोग सूरज से जंग करने चले थे और मेरी पूरी बात तो हो जाए ना, मेरी पूरी बात हो जाए,
मैं बात कर रहा हूं हरियाणा की, आप बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की। मैं कह रहा हूं कि राहुल गांधी के चेहरे, अनुराग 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 भदौरिया, देखिए समय मेरे पास कम है, मैं बहुत साफ गोई से सवाल पूछ रहा हूं, क्या राहुल गांधी के चेहरे में वो ताकत नहीं है, यही कह रहे हैं आप?
मेरी बात ही नहीं होने देते तो आपके सेंटेंस पूरा नहीं होगा तो ना आप समझ पाओगे ना हम समझ पाएंगे। अरे मेरा सेंटेंस तो पूरा होने दो भाई, सेंटेंस पूरा नहीं होगा ना आप समझ पाओगे ना जनता समझ पाएगी ना हम समझ पाएंगे। मैंने कहा कि उत्तर प्रदेश, मैं तो हरियाणा उत्तर प्रदेश दोनों को मिला के बोल रहा हूं। मैंने कहा उत्तर प्रदेश में जब चुनाव हुआ था तो सूरत से जंग करने चले थे भारतीय जनता पार्टी के लोग और मोम की तरह पिघल के लौट आए। तो समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव जी एक सूरज की तरह है, अगर उनका सही मायने में कहता हूं bjp को हरा सकते हैं तो वही हरा सकते हैं, ये तय है, ये ये साफ हो चुका है।
तो मतलब राष्ट्रीय नेतृत्व अखिलेश के हाथ में कांग्रेस को भी दे देना चाहिए।
दूसरी बात, जहां तक हरियाणा की बात है, चुनाव हुआ,
शांतनु गुप्ता, शांतनु गुप्ता,
अहीर
नहीं मैं बता सुन तो
शांतनु गुप्ता, इस जीत के मायने क्या है?
देख देखिए फिर
Point point one, point two, ये जो अनुराग भदौरिया कह रहे हैं, वन मिनट।
देखिए पहली बात मैं मैं अनुराग जी से कहूंगा कि आपने फिर अहीर बेल्ट में कहा क्यों नहीं कि आप अखिलेश यादव की रैली करवाइए, अखिलेश यादव क्यों लखनऊ में बैठे रहे? देखिए इस जीत का सबसे बड़ा मायना यह है कि भाजपा ने अब ये समझ लिया है कि सरकारें कैसे रिपीट करनी है। हम देखिए पहले स्टूडियो में 10 साल पहले केवल एंटी इनकम्बेंसी इनकम सुना करते थे। पहली बार हम प्रो इनकम्बेंसी सुने, चाहे वो गुजरात हो, मध्य प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो और हरियाणा। हरियाणा में 2009 में 9% की पार्टी थी और आज 40% वोट लेके अमित भाई तीसरी बार सरकार बना देती है।
बड़ी खबर है, गृह मंत्री अमित शाह ने बोला है कि विदेश में देश का अपमान करने वालों को हरियाणा की देश प्रेमी जनता ने सबक सिखाया है।
किसानों ने सबक सिखाया है। किसान, पहलवान, जवान तीनों भारतीय जनता पार्टी के साथ दिखे। इस नैरेटिव को bjp ने आज ध्वस्त कर दिया है कि किसान bjp के साथ नहीं है। बुरी तरह से मध्य प्रदेश में ध्वस्त कर ही चुकी है bjp, छत्तीसगढ़ में ध्वस्त कर चुकी है और अब हरियाणा, ये बहुत बड़ी जाट लैंड इसको कहते थे, फार्मर्स लैंड कहते थे, वहां पर भी ध्वस्त किया है। यही चुनाव था जिससे पहले राहुल गांधी ने विदेशों में जाकर भारत के बारे में बोला था। यही वो चुनाव था जिससे पहले राहुल गांधी ने राम मंदिर में नाच गाना हो रहा है उसकी बात करी थी, जिसपे आचार्य प्रमोद कृष्णम ने बोला है कि इसी का जवाब दे रही है अब अब हरियाणा की जनता। आ, आ, शांतनु, मेक your point.
जी, मैं वही कहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी ने अपनी इस कला को अब बिल्कुल निपुण हो गए हैं कि अच्छा काम करो, केवल नैरेटिव में मत फंसो और बिल्कुल साइलेंट चुनाव लड़ाई। आप देखिए कोई बीच में कोई कंट्रोवर्सी नहीं हुई, चुपचाप चुनाव लड़ते रहे, संघ के साथ समन्वय करा। जो बड़ा लीडर है, जैसे आपने कहा जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री है उनको अहीर बेल्ट में, अहीर बेल्ट में बिल्कुल छोटी बड़ी खूब बैठक करी।
Ahir belt पे वो घूमे
योगी आदित्यनाथ का खूब भरपूर इस्तेमाल किया गया, चौदह से पंद्रह सीट में बड़ी रैलियां करी, छोटी रैलियां करी। नरेंद्र मोदी ने कम चार या पांच रैली करी, अमित शाह ने रैलियां करी, तो उन्होंने बिल्कुल अपना संग, बिल्कुल संगठन संगठन के चूल्हे संगठन के चूल्हे कसे और जो उनकी एक तरह से स्लैक आ चुकी थी 2024 के इलेक्शन में देखा, उसको फिर से रिगेन करा मेरे ख्याल से।
नहीं, अमित शाह ने तो मैनेजमेंट करा पूरा, इसमें कोई राय नहीं। धर्मेंद्र प्रधान ने मैनेजमेंट करा। अच्छा, क्या जब क्या आपको लगता है ये कांग्रेस के जबड़े से जीत छीनी गई है?
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए अब चाहे वो एग्जिट पोल हो, एग्जिट पोल खैर आजकल अक्सर ही गलत होते हैं, लेकिन बिल्कुल एक हवा बनी हुई थी कि ये तो ये तो ये तो, ये तो चुनाव बिल्कुल कुछ करना ही नहीं है इसमें।
सतीश सतीश जी ने बोला था कि ऑबिचुरी लिख देनी चाहिए एग्जिट पोल्स की, इनमें कुछ दम नहीं है। लेकिन मैं एग्जिट पोल्स पर आपसे राय नहीं मांग रहा सतीश जी, लेकिन कांग्रेस क्यों हारी, अगर आप विश्लेषण करेंगे चार पॉइंट्स में क्या है?
देखिए, कांग्रेस के लिए ये हार है, मैं मानता हूं कि इतिहास में अब माना जाएगा कि इस तरह से वो कांग्रेस उठना शुरू हुई थी, उठी थी, उसको उनका जबड़ा ही नहीं उनका घुटना तक पस्त हो गया है। ये हार तो इतनी बड़ी है उनके लिए, क्योंकि क्या था नैरेटिव? नैरेटिव ये था असमानता का, बेरोजगारी का, महंगाई का, जातीय समानता का, आ, किसान पहलवान जवान ये सब आप बोलते हैं, वहाँ पर ये लोग जीत नहीं पाए हैं। मैं तो मानता हूँ दूसरी तरह से, आप एक और मेरी बात सुनिए, जम्मू कश्मीर में जो bjp की हार है वो भारतीय जनता पार्टी के फेवर में है, और हरियाणा में भी जो हार है
पर जम्मू में bjp करीब करीब थर्टी सीट जीत रही है।
उससे और उनके वहां पर एनसी का सरकार बनना या कांग्रेस का सरकार बनना वो bjp को सूट करती है ना, वैसे ही पाकिस्तानी बताते रहते हैं उन पार्टियों को, तो इसलिए तो वो तो उसको नेशनली यूज करेंगे ना।
बिल्कुल, आप तो मतलब कांग्रेस को खुशी का कोई मौका देने के मूड में नहीं है।
नहीं नहीं, मैं मैं वो bjp
ना ना, आप थोड़े नाराज हैं,
पर ही
नहीं नहीं, बात यह एक एक मिनट एक मिनट सुन लीजिए।
बॉस हमारे नाराज हैं।
कांग्रेस क्यों हारी? अति उत्साह में हारी, ऐसा नहीं है चालीस परसेंट वोट मिला है, ये तो ऐसी बात नहीं है कि नहीं मिला है, मैनेजमेंट नहीं है, एक व्यक्ति पर छोड़ देना हुआ। और राहुल गांधी लाख पूरा भारत धांगते रहे, संगठन वाले लोग जो हैं, अरे उससे कोई मतलब नहीं, आए थे, बहुत चार दिन की रैली भी की थी, जो भाजपा पहले करती थी इस बार राहुल गांधी ने किया, अंत के चार दिन में एकदम से धुआंधार धुआंधार।
पर वो तब तो विदेश में थे जब हरियाणा का चुनाव चल रहा था, आज भी विदेश में ऐसी खबर है।
मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा यह है कि उनके यहाँ उनके कार्यकर्ता जो है चेहरा दिखाने के लिए आते हैं।
जो नैरेटिव रख रहे हैं वो एक वैकल्पिक है, उसके लिए आपको काम करना पड़ेगा कि उसके यूट्यूब के जलेबी में फंस गई कांग्रेस।
पर ये यूट्यूब वालों का नैरेटिव काम नहीं आया कांग्रेस के, यूट्यूब वाली जो पूरी लॉबी है जी, यूट्यूब की
ये ये अमित एक बात मैं बिल्कुल जो जो
नहीं नहीं, आपको एक और बात बताऊं, मैं
जी जी जी
जो सतीश जी ने कहा,
मैं बोलना चाहता हूं, ये नहीं तभी उचित नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल
एक नैरेटिव में लोकसभा के चुनाव से पहले एक राष्ट्रीय मीडिया से वो bjp नैरेटिव में फंस गई थी और इस बार के हरियाणा वाले चुनाव में यूट्यूब वाले के जलेबी में कांग्रेस फंस गई।
नहीं, मैं, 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 वो तो तेजस्वी यादव भी उस उस नैरेटिव में फंस चुके हैं, अखिलेश यादव को भी फंसाने का प्रयास हुआ, लेकिन इस बार लोकसभा में अखिलेश यादव नहीं फंसे। आपको उनकी तारीफ करनी पड़ेगी, इस बार लोकसभा में अखिलेश यादव उस नैरेटिव में नहीं फंसे, लेकिन ये बड़ा मैसेज है। शांतनु 30 सेकंड, 30 सेकंड।
एक छोटी सी बात कर, एक छोटी सी बात कहूंगा, ये ये जो कांग्रेस ने नैरेटिव बनाया, प्रोपेगेंडा बनाया, मुझे लगता है इसमें खुद भी फंस गए, वो खुद भी इस ड्रीम को जीने लगे, हाँ सच में शायद पहलवान नाराज है। आप विनेश फोगाट को उठा के अगर लेके जाते हैं, बहुत बड़ी रैली करते हैं उसके अराउंड, वो बिल्कुल पाँच छः हज़ार वोट से जीतती है। सबको पता है अगर कोई किसी भी प्रदेश में स्पोर्ट्स की पॉलिसी बनती है, हरियाणा ड्राफ्ट की तरह यूज करते हैं, स्पोर्ट्स में जितना करा हरियाणा में किसी ने करा ही नहीं करना।
अधिकतर आपकी जीत शांतनु जी,
अमीश जी
विनेश फोगाट का
ए
मैं मैं इस पे
6000
सुनिए, अधिकतर जीत जो है पूरा मैंने 90 सीटों का देखा है, पूरा 90 का विश्लेषण किया है, अधिकांश जीते जो है, जीत जो है ना, आप जैसा एक तरफा बता रहे हैं वो सब दो, तीन हजार, चार हजार, पांच हजार
मैं बोलना चाहता नहीं, किसान और पहलवान के ऊपर।
तो छोटी सीटें हरियाणा की है, वो चार हजार से
यही है।
नहीं, बड़ी
जीता है हर
तो इसलिए आप विनेश
जीत हुई है
समय,
फोगाट के हार को, जीत को क्यों कम
मामन खान की, मामन खान की बड़ी
लेकिन वो
बता रहे हो,
जीत है
वो मुद्दा ही नहीं है वहां पे,
कम क्यों बता रहे
1 लाख से।
वो मुद्दा ही नहीं है वहां पे, क्योंकि क्यों, क्योंकि पहलवान वहां मुद्दा ही नहीं है।
हो, कम क्यों बता रहे हो?
आप जाट सीट पे भी छह हजार वोट से जीतते हैं तो फिर क्या जीते आप?
नहीं पर अब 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 नहीं, नहीं अब अब देखिए, अब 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 नहीं नहीं जुला जुलाना जुलाना सीट की बात कर रहे हैं।
वहां तक वहां जीत नहीं थी तो पंद्रह बीस साल से जुलाना सीट से जीती नहीं थी कांग्रेस इतने सालों से, पंद्रह साल से।
नहीं तो विनेश, हाँ तो इतनी तो 6000 से अगर विनेश फोगाट जीत रही है, जहां पर 300 जिन जो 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 300 पहले कभी हजार से पीछे थी, 500 से पीछे थी, तो मतलब जुलाना में आकर विनेश फोगाट ने कोई बहुत बड़ा कमाल नहीं किया।
तो इसको क्रेडिट देना चाहिए ना।
कांग्रेस और मुझे कांग्रेस के नेता ने बोला कि जुलाना में विनेश फोगाट से लड़ाने से हम अगल बगल की सीटों पर हमारे को इंपैक्ट आ गया इसका, हमारे कार्यकर्ताओं को लगा भाई विनेश फोगाट को ही अगर जिताना है तो फिर हम क्या करें। एक नेगेटिव मैसेज क्या। दूसरा दूसरा बड़ा मैसेज देखिए, जो ओबीसी वोटर है और जो दलित है वो bjp के साथ है, अब इसको अलग नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल, वो
दूसरा, जाट बहुल इलाकों में भी bjp का प्रदर्शन उतना खराब नहीं है।
बिल्कुल, आप रोहतक रोहतक बेल्ट में देखिए, आप
एक बात अगर आप इजाजत दे तो मैं बोलूं,
ए, एक सेकेंड, एक सेकेंड जी, रोहतक बेल्ट के अंदर हुडास को स्ट्रगल करना पड़ जाए, ये बड़ी बात है।
रोहतक बेल्ट में देखिए आप,
उचाना कला, मतलब उससे बड़ी जाट डोमिनेटिंग सीट नहीं हो सकती। कांग्रेस का कैंडिडेट विजेंद्र सिंह वहां 32 वोटों से अपना चुनाव हार गए, 32 वोट से। उचाना कला में आईएनएलडी अगर नहीं जीतती तो कांग्रेस जीतती, वहां अगर कांग्रेस को स्ट्रगल करना पड़ा है तो कांग्रेस को सोचना पड़ेगा कि बत्तीस छत्तीस बिरादरी का वोट किस तरफ पड़ा है। छत्तीस बिरादरी का वोट bjp की तरफ पड़ा है, यानी भारतीय जनता पार्टी के nayab singh saini ने कुछ तो बेहतर कर दिया है वहां पर, जिसका फायदा उनको मिला है। देखिए, bjp अंडरडॉग गई थी इस चुनाव के अंदर, अंडरडॉग थी, बहुत क्वाइटली सीमलेसली काम करे और उसका इंपैक्ट देखने को मिला।
बिल्कुल बिल्कुल।
कांग्रेस ने हल्ला गुल्ला बहुत मचाया और कांग्रेस ने बोला कि हम, हम हमारी इतनी सीटें आएंगी, 20 से कम आए तो हम नाम वाम भी बदल देंगे। लेकिन देखिए कुल मिलाकर जनता ने, जनार्दन जो है उसने एक बहुत बड़ा मैसेज देने का प्रयास किया है और आ,